Pathaan सुपरहिट होने के बाद एक तरफ एक्टर शाहरुख खान जश्न में डूबे हुए थे, वहीं उनके परिवार पर एक और मुसीबत आ गई है। अब मुसीबतों ने उनकी पत्नी Gauri khan को घेर लिया है। Gauri khan के खिलाफ लखनऊ में FIR दर्ज हो गई है। उन पर धोखाधड़ी और पैसे लूटने का आरोप लगा है। दरअसल मुंबई के रहने वाले जसवंत शाह ने आरोप लगाया है कि उन्होंने लखनऊ के सुशांत गोल्फ सिटी के तुलसियानी गोल्ड व्यू में छियासी लाख रुपए देकर एक फ्लैट खरीदा था, लेकिन पैसे देने के बावजूद अब तक उन्हें उनका फ्लैट सौंपा नहीं गया है। Gauri khan इस कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर हैं, इसीलिए तीन लोगों समेत gauri का नाम भी इसमें शामिल है। उनके खिलाफ ये केस आईपीसी की धारा 409 के तहत दर्ज कराया गया है। शिकायतकर्ता ने Gauri khan के अलावा Tulsiani construction and development limited के चीफ एमडी अनिल कुमार तुलसियानी और डायरेक्टर महेश तुलसियानी के खिलाफ भी FIR दर्ज कराई है। शिकायत में कहा गया है कि शाह ने ब्रांड एम्बेसडर Gauri khan के एड से इंप्रेस होकर ये फ्लैट खरीदा था। दोस्तों, किसी भी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनना बड़ी ही जिम्मेदारी की बात होती है। इस जिम्मेदारी को ना निभा पाने का हर्जाना पहले भी कई बड़ी हस्तियां भुगत चुकी हैं। इंडियन क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी को तो एक कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर होने की वजह से इस्तीफा देना पड़ गया था। 2016 में M S Dhoni real estate की एक कंपनी का फेस बने थे, जिसकी वजह से वो फंस गए थे। नोएडा में आम्रपाली नीलम सोसाइटी के लोगों ने कहा था, या तो धोनी खुद को कंपनी से दूर कर लें या अपने अधूरे प्रोजेक्ट्स को पूरा करवाएं। 2015 में माधुरी दीक्षित मैगी को प्रमोट करने के चक्कर में फंसी थी। उन्हें Haridwar food and drug administration ने नोटिस जारी किया था क्योंकि मैगी के सैंपल में मोनोसोडियम ग्लूटामेट यानी कि एमएसजी और लेड काफी ज्यादा पाया गया था, जो कि सेहत के लिए बहुत हानिकारक होता है। दरअसल CCPA central consumer protection authority की गाइडलाइंस के हिसाब से किसी भी प्रोडक्ट में वो चीज़ नहीं पाई जाती है जो उसके ऐड में बताई गई है, तो ऐसी स्थिति में इस तरह के एडवर्टीजमेंट को गलत और भ्रामक माना जाता है। इसके साथ ही जिन एड्स में डिस्क्लेमर और प्रोडक्ट भी अलग पाए जाते हैं तो वो भी गलत होता है। ऐसे करने पर उस एडवर्टाइजमेंट कंपनी पर सरकार सख्त कार्रवाई कर सकती है। साथ ही जो सेलिब्रिटीज गलत जानकारी दे रहे हैं वो भी इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। हालांकि अभी पिछले महीने सीसीपीए ने कुछ गाइडलाइंस जारी की थी। इसके बाद एंडोसर्स और इन्फ्लुएंसर्स वगैरह लॉ फर्म का सहारा लेकर अदालतों के चक्कर काटने से बच सकते हैं। दोस्तों, Gauri khan की बात करें तो अब तक उनका कोई, अ, रिस्पॉन्स तो आया नहीं है इस पर। वो सिर्फ इस ब्रांड की एम्बेसडर हैं, इसीलिए उनके नाम पर भी FIR हुई है। लेकिन सेलिब्रिटीज को आए दिन इस तरह के केस सामने आने के बाद थोड़ा सा सतर्क हो जाना चाहिए। किसी भी कंपनी या प्रोडक्ट को प्रमोट करने से पहले उसकी क्रेडिबिलिटी भी जरूरी है। इस खबर में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।